Hello friends, this is Param. Welcome to learn with me. I hope you all are doing well. So guys, आज की वीडियो में हम कुछ बेसिक vocabulary words के बारे में डिस्कस करेंगे जो हम अपनी डेली कन्वर्सेशन में बार बार रिपीट करते हैं, यूज़ करते हैं। ये कुछ ऐसे words हैं जो हमने सुने होते हैं लेकिन हमें इनका हिंदी में मीनिंग नहीं पता होता, या तो फिर हमें मीनिंग पता होता है, उन्हें यूज़ कैसे करना है इन इंग्लिश, कैसे senmtences में यूज़ करना है, वो हमें आइडिया नहीं होता। तो ऐसे ही कुछ vocabulary words आज हम इस वीडियो में सीखेंगे। आई होप कि ये वीडियो आपके लिए यूजफुल रहेगी। सो चलो शुरू करते हैं। फर्स्ट जो वर्ड है वो है मिसलीड। मिसलीड जिसका मतलब होता है बहकाना, भटकाना, किसी के कान भरना जैसे हम बोल देते हैं, किसी को उसके रास्ते से या वैसे भड़का देना, किसी के खिलाफ अगेंस्ट कर देना, किसी के बहका देना उसे, तो उस वर्ड के लिए यूज करते हैं हम mislead. Example, he try to mislead me but he failed. उसने मुझे बहुत कोशिश की भड़काने की या बहकाने की, बट वो फेल रहा, मतलब मैंने उसकी बात नहीं सुनी, वो फेल रहा मुझे बहकाने में। मिसलीड मीन्स बहकाना। He tried to mislead me but he failed. Next word है इनक्रेडिबल। इनक्रेडिबल इसका मतलब होता है अविश्वसनीय या फिर आश्चर्यजनक, अमेजिंग। अविश्वसनीय जिस पे हमें विश्वास नहीं होता आसानी से, बहुत डिफरेंट लगती है, अविश्वसनीय लगती है, आश्चर्यजनक लगती है अगर हम कुछ सुनते हैं तो। मुझे उसकी एक्सप्लेनेशन प्रिटी इनक्रेडिबल लगी, मीन्स आश्चर्यजनक लगी, मुझे अविश्वसनीय लगी। I find his explanation pretty incredible. I find his explanation pretty incredible. Next word is frustration. Frustration ये भी हम बहुत सुनते हैं और बहुत यूज करते हैं। इसका मतलब होता है निराशा। निराशा, जब आपको कोई होप नहीं होती, आप निराश हो जाते हो, निराशा। The frustration in his voice was clear. उसकी जो आवाज में निराशा थी, फ्रस्ट्रेशन थी, वो बिल्कुल क्लियर थी, मतलब समझ में आ रहा था कि वो फ्रस्ट्रेट है, निराश है। फ्रस्ट्रेशन मीन्स निराशा। The frustration in his voice was clear. Next है क्यूरियस। क्यूरियस जिसका मतलब होता है उत्सुक या फिर जिज्ञासु, जिसे चीजों को जानने की, समझने की जिज्ञासा हो, जो उत्सुक हो चीजों को जानने के लिए, समझने के लिए, या तो फिर कोई काम करने के लिए उत्सुक हम उसे बोलते हैं curious. For example, I am curious to know more about her. मुझे उसके बारे में जानने की जिज्ञासा है, या तो फिर मैं उत्सुक हूँ उसके बारे में और ज़्यादा जानने के लिए। I am curious to know more about her.
Next is we were curious to watch his new movie. उसकी नई मूवी देखने के लिए हम क्यूरियस हैं मीन्स उत्सुक हैं। We were curious to watch his new movie. Next word है स्प्लेंडेड। स्प्लेंडेड, जब भी आप सोशल मीडिया पे अपनी कोई इमेज अपलोड करते हैं या तो फिर कोई वीडियो अपलोड करते हैं, नीचे कमेंट सेक्शन में आपने ये वर्ड रीड किया होगा, splendid, awesome, beautiful, very nice. तो वहाँ पे स्प्लेंडेड का मीनिंग क्या होता है? स्प्लेंडेड मीन्स शानदार, मीन्स आपने जो इमेज अपलोड की है या जो वीडियो अपलोड की है वो क्या है? स्प्लेंडेड है, शानदार है, बहुत अच्छी है। फॉर एग्जाम्पल, ताजमहल इंडिया की एक शानदार बिल्डिंग है। Taj Mahal is a splendid building of India. Taj Mahal is a splendid building of India. Next word है स्टबन। स्टबन जिसका मतलब होता है जिद्दी। ये वर्ड तो हम घर पे बहुत यूज़ करते हैं, स्पेशली बच्चों के लिए, जैसे ये ज़िद्दी होता जा रहा है दिन ब दिन, ये बहुत ज़िद्दी स्वभाव का है, ये बच्चा बहुत ज़िद्दी है, ज़िद्दी मत बनो। तो इस तरह के words हम घर पे बहुत यूज़ करते हैं। तो ज़िद्दी के लिए हम इंग्लिश में स्टबन वर्ड यूज़ करते हैं। For example, you have to be stubborn to fulfil your dreams. आपको अपने ड्रीम्स फुलफिल करने के लिए, पूरे करने के लिए ज़िद्दी बनना पड़ेगा। तो इस सेंस में भी हम इन्हें यूज़ कर सकते हैं, मतलब किसी चीज़ की ज़िद रखना, ज़िद्दी होना किसी चीज़ के लिए, चाहे वो बच्चे हैं चाहे आप किसी काम को करने के लिए ज़िद्दी हो, तो दोनों केस में हम स्टबन यूज़ कर सकते हैं। नेक्स्ट वर्ड है एम्बैरेसमेंट। एम्बैरेसमेंट जिसका मतलब होता है शर्मिंदगी, शर्म फील करना किसी चीज़ के लिए, शर्मिंदा होना, शर्मिंदगी जिसे हम बोलते हैं। For example, she couldn't hide her embarrassment. वो अपनी शर्मिंदगी को छुपा नहीं सकी या हाइड नहीं कर सकी। She couldn't hide her embarrassment. Next word है स्कैरसिटी। स्कैरसिटी जिसका मतलब होता है कमी या फिर अभाव, किसी चीज की कमी होना, अभाव होना। Example, the first noticeable effect of COVID-19 in India is a great scarcity of employment. Means जो नोटिसेबल इफेक्ट है कोविड-19 का इंडिया में, वो स्कैरसिटी है एम्प्लॉयमेंट की, मतलब कमी होना है जॉब अपॉर्चुनिटीज में, एम्प्लॉयमेंट में कमी होना है। तो एक नोटिसेबल इफेक्ट है कोविड-19 का इंडिया में। The first noticeable effect of the COVID-19 in India is a great scarcity of employment. Scarcity means कमी होना, अभाव होना।
नेक्स्ट वर्ड है र्यूमर। र्यूमर जिसका मतलब होता है अफवाह, मीन्स झूठ। किसी के बारे में अफवाह फैलाना, झूठ बोलना, उसे हम बोलते हैं र्यूमर, मीन्स अफवाह। For example, why are you over reacting, it can be rumour. तुम इतना ओवर रिएक्ट क्यों कर रहे हो, ये एक अफवाह भी तो हो सकती है, र्यूमर भी तो हो सकता है। Why are you over reacting, it can be rumour. Last word है वेग, जिसका मतलब होता है अस्पष्ट, अनक्लियर, मतलब समझ नहीं आ रहा, दिख नहीं रहा, अस्पष्ट है, कुछ भी अंडरस्टैंडेबल नहीं है। नेक्स्ट मीनिंग है धुंधला, कुछ भी दिखाई ना देना, अस्पष्ट होना, कोई चीज अस्पष्ट है या तो फिर धुंधली है, उसे हम बोलते हैं vague. For example, the plan was vague on detail, leaving them wondering what to do next. मतलब जो प्लान था वो इतना वेग था, अस्पष्ट था, जो डिटेल्स उन्होंने दी थी समझ नहीं आ रहा था कि नेक्स्ट करना क्या है, समझ नहीं आया कि नेक्स्ट क्या करें। The plan was vague on detail, leaving them wondering what to do next. क्या करना है आगे कुछ समझ नहीं आया क्योंकि जो डिटेल थी वो अस्पष्ट थी, वेग थी। सो friends, ये थे 10 basic vocabulary words for beginners जो हम अपनी डेली कन्वर्सेशन में यूज़ कर सकते हैं। आई होप कि ये वीडियो आपके लिए यूज़फुल होगी। सो, अगर ये वीडियो आपको पसंद आई हो please like and subscribe my channel for more content. आज की वीडियो में इतना ही, नेक्स्ट मिलेंगे न्यू वीडियो में। Till the time, all the best, keep learning, keep watching, good luck.